How to find hidden blessings in your life. एक बार एक किसान था जिसके पास एक सुंदर सफ़ेद घोड़ा था। अन्य सभी ग्रामीण घोड़े की ताकत और ग्रेस से आश्चर्यचकित थे। एक दिन घोड़ा अपने बाड़े से भाग गया और जंगल में गायब हो गया। ग्रामीणों ने किसान के नुकसान के प्रति सहानुभूति व्यक्त की और उसे सांत्वना देते हुए कहा कि आपका दुर्भाग्य क्या है। सबसे बेशकीमती संपत्ति खो गई है। फिर भी किसान शांत रहा और उत्तर दिया, दुर्भाग्य, शायद कौन निश्चित रूप से जानता है। कुछ दिनों के बाद गाँव के लोगों को बहुत आश्चर्य हुआ कि वह घोड़ा जंगल से जंगली घोड़ों के झुंड का नेतृत्व करते हुए वापस आया। अब किसान के पास न केवल उसका प्रिय घोड़ा वापस आ गया, लेकिन इसके अलावा और भी घोड़े हैं। ग्रामीणों ने उसकी नई मिली संपत्ति पर खुशी जताई और कहा कि यह कितनी अच्छी किस्मत है कि आप अब एक अमीर आदमी हैं। किसान एक बार फिर शांत रहा और जवाब दिया, जैसी भगवान की इच्छा। कुछ हफ़्ते बीत गए और किसान के बेटे ने प्रशिक्षण लेने का फैसला किया। इस प्रक्रिया के दौरान जंगली घोड़ों में से एक ने उसके बेटे को नीचे फेंक दिया गया और उसका पैर टूट गया। ग्रामीण किसान के घर पहुँचे और अपनी संवेदना व्यक्त की और कहा कि यह कितना बड़ा झटका है, आपका बेटा रोपण के मौसम में आपकी मदद नहीं कर पाएगा। अब किसान ने बिना किसी चिंता के जवाब दिया, जैसी प्रभु की इच्छा। एक महीने बाद राज्य युद्ध में चला गया और सभी सक्षम युवाओं को सेना में भर्ती कर लिया गया। किसान के बेटे को उसके टूटे हुए पैर के साथ सेवा के लिए अयोग्य माना गया। ग्रामीणों ने अपने बेटों के लिए शोक मनाया जिन्हें युद्ध में जाना पड़ा, लेकिन किसान की किस्मत की प्रशंसा की। उन्होंने कहा कि यह कितना बड़ा आशीर्वाद है कि आपका बेटा युद्ध की भयावहता से बच गया। किसान ने उत्तर दिया, जैसी प्रभु की इच्छा। जीवन निश्चित रूप से घटनाओं की एक श्रृंखला से भरा है। जीवन में कभी खुशी आती है तो कभी गम आता है। घटना घटित हुई है वह खुशी की है या गम की है, वह हम इंसान ही बनाते हैं। किसान की कहानी हमें सिखाती है कि इन घटनाओं की वास्तविक प्रकृति हमेशा स्पष्ट नहीं होती है कि जो दुर्भाग्य प्रतीत होता है वह आशीर्वाद में बदल सकता है और जो सौभाग्य प्रतीत होता है वह अप्रत्याशित कठिनाइयों का कारण बन सकता है। इसलिए हर मोड़ और मोड़ का आकलन करने की बजाय प्रत्येक अनुभव को शांति और विश्वास के साथ स्वीकार करें। काम का एक बड़ा उद्देश्य है। याद रखें कि जीवन का सच्चा ज्ञान अनिश्चितताओं को स्वीकार करने में ही है।